Good morning everyone. Nuclear physics में nuclear physics में आज हम शुरू करेंगे, आज हम करेंगे beta decay and its types. Alpha, beta, gamma तीन तरह के इंटीग्रेशंस होते हैं, तीन तरह के डिके होते हैं हमारे पास। कब? जब गामा रेडिएशंस जो होती है हमारे पास इंटरेक्ट करती हैं मैटर के साथ। क्लियर? तो इसमें क्या होता है कि जब गामा रेडिएशंस इंटरेक्ट करती है मैटर के साथ तो तीन गामा, अल्फा और बीटा, ये तीन तरह के इंटरेक्शंस होती हैं कि जब ये तीनों रेडिएशंस हमारे पास इंटरेक्ट करती है मैटर के साथ तो अलग अलग प्रोसीजर्स होते हैं। गामा का बेसिकली हम पढ़ चुके हैं, तीन तरह के प्रोसीजर होते हैं, photo electric effect, Compton effect और पेयर प्रोडक्शन। क्लियर? अल्फा का हम एनर्जेटिक्स पढ़ चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे beta decay होता क्या है। तो बेसिकली अगर हम अल्फा, बीटा, गामा की बात करते हैं तो गामा में क्या होता है, चार्जलेस होते हैं, इसमें कोई कोई चार्ज नहीं होता, दैट इज चार्जलेस। अल्फा में बेसिकली क्या होता है हमारे पास, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल्स को हम अल्फा पार्टिकल्स कह देते हैं, और बीटा में क्या होता है, नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल्स, मतलब इलेक्ट्रॉन्स को हम क्या कह देते हैं, इलेक्ट्रॉन्स जहाँ पे यूज होते हैं वहाँ पे हम उसको कह देते हैं beta decay. क्लियर? तो अब beta decay क्या होता है, तीन तरह का होता है। The spontaneous decay process in which mass number of nucleus remains unchanged. तो ये चीज इंपॉर्टेंट है आपके पास कि जो मास नंबर है वो चेंज नहीं होता। इसमें क्या चेंज होता है, एटॉमिक नंबर चेंज होता है बाय वन। अब वो वन जो है वो तीन तरह से चेंज होता है। In beta decay the atomic number is changed by one. First is due to emission of an electron, कि कोई इलेक्ट्रॉन है वो एमिट करता है, emission of a positron. Positron basically क्या होता है, हम कह सकते हैं anti particle of electron, anti particle of electron whose mass is same, whose mass is same as electron but has positive charge. अब जो पॉजिट्रॉन के चार्ज की बात आती है उसमें हम कंफ्यूज नहीं होना। देखो पॉजिट्रॉन का जो चार्ज होता है वो होता है one point six into ten is to power minus nineteen coulomb. अब जो नेगेटिव पॉजिटिव होता है वो यहाँ पे होता है, हम यहाँ पे कंसीडर करते हैं negative positive. Negative positive charge का मतलब ये नहीं होता कि ये जो पावर है ये टेन की पावर प्लस नाइनटीन हो जाएगी, नहीं। चार्ज हमेशा इलेक्ट्रॉन पे one point six into ten to power minus nineteen coulomb रहता है। अगर हम इलेक्ट्रॉन की बात करते हैं तो ये चार्ज हो जाता है माइनस वन पॉइंट सिक्स, और अगर हम पॉजिट्रॉन की बात करते हैं तो ये हो जाता है plus one point six into ten to power minus nineteen coulomb.
तीसरा जो इसमें होता है that is capture of an orbital electron, कि इलेक्ट्रॉन को देखो एक तो एमिट कर गया इलेक्ट्रॉन, दूसरा emit of emission of positron, positron emit करने का मतलब है कि इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब हुआ है। तीसरा क्या हो गया, कैप्चर, मतलब उसको कैप्चर करना। तो इसके बेसिस पे तीन तरह के beta decay होते हैं depending on the modes of decay. Beta decays are known as, first is beta negative decay. तो बीटा नेगेटिव डिके को हम क्या कहते हैं, electronemission. Beta positive decay means positronemission, और electroncapture मीन्स के कैप्चर। के कैप्चर का मतलब है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो के शेल से निकलता है, के शेल वाला जो इलेक्ट्रॉन होता है हम उसको यूज करते हैं, वो कैप्चर्ड होता है न्यूक्लियस से। अब डिटेल में इन तीनों को वन बाय वन पढ़ते हैं। First is electronemission. सो जो जनरल इक्वेशन होती है इलेक्ट्रॉन एमिशन की वो हम कैसे लिखते हैं, दैट इज एक्स कोई भी एक एलिमेंट है, जेड उसका एटॉमिक नंबर है, ए उसका एटॉमिक मास है, तो ये हमें देगा वाई ए। एटॉमिक मास में कोई चेंज नहीं आएगा, एटॉमिक नंबर जो है वो एक से इंक्रीज हो जाएगा। क्यों इंक्रीज हुआ? क्योंकि यहाँ से एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा। अब एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा तो यहाँ पे उसका जो टोटल एटॉमिक नंबर है वो सेम रहना चाहिए, plus E zero minus one. Clear, एक इलेक्ट्रॉन निकल गया, प्लस एंटी न्यूट्रिनो, एक पार्टिकल होता है एंटी न्यूट्रिनो जो कि इसमें एमिट करता है, और इसका दूसरा जो, इसको दूसरी इक्वेशन हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, इसमें एन मतलब न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन का मास कितना होता है, एटॉमिक नंबर कितना होता है जीरो, और मास नंबर क्या होता है वन। तो जब न्यूट्रॉन को हम करते हैं तो न्यूट्रॉन चेंज होता है हमारा प्रोटॉन में, ये प्रोटॉन में चेंज हो गया और साथ में एक निकलेगा इलेक्ट्रॉन। देखिए अगर हम इसको कंजर्वेशन से देखते हैं तो टोटल चार्ज क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा, ये वन वन है, one plus zero zero, one, one minus one zero, तो टोटल चार्ज जो हो गया वो कंजर्व हो गया, प्लस में निकला एंटी न्यूट्रिनो। क्लियर। तो इस एमिशन में होता क्या है, a neutron inside the nucleus, कि जो न्यूट्रॉन है ये वाला, ये न्यूट्रॉन है, ये क्या करता है, inside the nucleus changes into a proton due to internal instability of the nucleus, कि जो न्यूक्लियस है वो इनस्टेबल है, जिसकी वजह से क्या होता है, न्यूट्रॉन जो है वो चेंज हो जाता है प्रोटॉन में, और process takes place with the emission of an electron along with the particle anti neutrino which carries a part of energy liberated in the process. Clear? Next जो प्रोसीजर है हमारे पास दैट इज पॉजिट्रॉन, कि पॉजिट्रॉन कैसे निकलता है। तो पॉजिट्रॉन के लिए जो जनरल इक्वेशन होती है हमारे पास वो हम कुछ इस तरीके से लिखते हैं, that is X Z A that will give you Y A. Positron है, पॉजिटिव चार्ज है, तो यहाँ पे जेड माइनस वन आ जाएगा, प्लस इलेक्ट्रॉन जीरो, यहाँ पे आ जाएगा प्लस वन, यहाँ पे जो निकलता है वो निकलता है न्यूट्रिनो। ठीक है, तो इसका जो एग्जाम्पल होगा वो हम कैसे लिखेंगे कि जो प्रोटॉन है वो चेंज होता है न्यूट्रॉन में। तो जब हम पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन एमिशन की अगर हम बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉन एमिशन में हमारे पास क्या होता है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन चेंज होता है प्रोटॉन में, और पॉजिट्रॉन एमिशन में क्या होता है हमारे पास, प्रोटॉन चेंज होता है न्यूट्रॉन में। Clear? So in this type of emission proton inside the nucleus changes into neutron. Again यही भी कि जो न्यूक्लियस है वो स्टेबल नहीं हो पाता with the emission of positron and a particle called neutrino. अब अगर हम बात करते हैं कि electroncapture में क्या होता है हमारे पास, तो इस टाइप की जो इक्वेशन होती है electroncapture के लिए, उसकी इक्वेशन जो होती है that is X Z A, electroncapture हुआ है, दैट मीन्स कि इलेक्ट्रॉन आपके पास लेफ्ट साइड में आएगा। ये हमारे पास क्या देगा, Y A Z minus one plus neutrino. और इसका जो एग्जाम्पल होता है, एग्जाम्पल है दैट इज कि जो प्रोटॉन है वो इलेक्ट्रॉन को कैप्चर करेगा और न्यूट्रल हो जाएगा, और न्यूट्रल हो जाएगा। क्लियर? तो in this case proton inside the nucleus is changed into a neutron by capturing an electron and a particle neutrino is emitted. Clear? तो तीन तरह के प्रोसीजर हो गए हमारे पास। electronemission में क्या होता है, न्यूट्रॉन चेंज होता है प्रोटॉन में, ठीक है। दूसरा क्या हो गया, positronemission. positronemission में क्या होता है, प्रोटॉन चेंज होता है न्यूट्रॉन में और इलेक्ट्रॉन एमिट होते हैं दोनों में। जबकि तीसरे में क्या होता है कि प्रोटॉन चेंज होता है न्यूट्रॉन में, लेकिन एमिट कुछ नहीं होता है। वो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को कैप्चर कर लेता है। इलेक्ट्रॉन को कैप्चर करके क्या होगा, यहाँ पे देखिए फिर से न्यूट्रल हो गया, ये ये पॉजिटिव का है, ये नेगेटिव का है, तो दोनों क्या हो जाएंगे, जीरो हो जाएंगे, और यहाँ पे ये जीरो आ गया हमारे पास। क्लियर?